हेलो स्टूडेंट्स, अगला हमारा रिवीजन टेस्ट पेपर है अंग्रेजी का। रिवीजन टेस्ट पेपर 2020-21 general English class twelfth, ये कक्षा 12वीं का जनरल इंग्लिश का है। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और आज मैं आपको बताऊंगा इनके आंसर। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान रखें आप सभी। सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है आपका read the following passage carefully and answer the question given below. मतलब कि इस पैसेज को पढ़कर आपको आंसर देना है और मैं आपको डायरेक्टली आंसर बता रहा हूँ, आप डायरेक्टली आंसर लिख सकते हैं। ठीक है, सबसे पहला है दोस्तों the main sources of garbage in present condition, मतलब कि जो वर्तमान में मेन सोर्स क्या है गार्बेज का, मतलब कचरे का, तो उसमें आएगा दोस्तों हाउस होल्ड थिंग्स, मतलब कि जो घर से निकली हुई जो चीज़ें रहती है ना वो मुख्य सोर्स है। इसके बाद में दूसरा है लीव्स कैन इनरिच फर्टिलिटी, तो इसमें आएगा सोइल। ठीक है, नेक्स्ट है the noun form of the word recycled, तो इसका आएगा दोस्तों रिसाइकल। अगला है give the meaning of the nearest. अच्छा, नियरेस्ट मतलब होता है बहुत पास, ठीक है, तो इसकी हमें मीनिंग देनी है तो इसमें आएगा क्लोजेस्ट। ठीक है, क्लोजेस्ट मतलब फर्स्ट आएगा। इसके बाद में give a great environmental hazard, तो इसमें आएगा दोस्तों गार्बेज। ठीक है, give a great environmental hazard, तो इसमें आएगा गार्बेज। इसके बाद में नेक्स्ट दोस्तों गार्बेज मेक्स प्रीमिसेस, तो इसमें आएगा दोस्तों अगली। ठीक है, अगला है we can dispose garbage to a, तो उसमें आएगा जंक डीलर, मतलब कि हम कहाँ पर डिस्पोज करते हैं तो जंक डीलर को हम दे देते हैं, तो वो क्या करता है उसको डिस्पोज कर देता है, खत्म कर देता है। ठीक है दोस्तों, तो इसमें आएगा जंक डीलर, अच्छे से याद रखें। इसके बाद में garbage can be reused by, मतलब कि गार्बेज किसके द्वारा वापस रीयूज्ड किया जा सकता है दोस्तों, तो वो रिसाइकलिंग के द्वारा रीयूज्ड किया जा सकता है। ठीक है, तो इसमें आएगा रिसाइकलिंग। इसके बाद में what are the sources of garbage, ये आपका क्वेश्चन है जो कि आपको इस पैसेज में से ढूंढ कर लिखना है। और दूसरा ये mention two things which help organic waste material to change into fertiliser in the composite pit. अच्छा, मैं आपको ये एक क्वेश्चन तो बता ही देता हूँ कि आपको पता चल जाए कि किस प्रकार से आपको लिखना है। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना, ये जो क्वेश्चन है आपका what are sources of garbage, ठीक है, इसके उत्तर में आप लिखेंगे it comes from various sources, used paper, thin packing, plastic bags, ice cream wrappers, bottle caps, fallen leaves from trees and many more. ठीक है, ये फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है इस पैसेज का। ठीक है, इसी प्रकार से आपको दूसरा भी आंसर खोजना है। अब मैं आपको बता रहा हूँ इसके बाद में नेक्स्ट जो पोएम है, read the following passage carefully and answer the question given below. अब आपको इस सेकंड जो पैसेज है इसके आंसर देने हैं, तो वो भी आपको मैं बता देता हूँ। क्वेश्चन क्या है आपके, ये देखें आप। On the basis of your reading of the above passage make note on its using abbreviations if needed. ठीक है दोस्तों, तो इसमें आपको नोट बनाना है, तो उसी में से आप नोट्स लिख सकते हैं उस पोएम में से ही। अब मैं आपको बता रहा हूँ give a suitable title to it. अच्छा, मैं टाइटल तो बता देता हूँ आपको, honesty is the best policy. ठीक है दोस्तों, सेकंड है honesty is the best policy, इसका टाइटल है दोस्तों। अब मैं आपको बताऊंगा सेक्शन सी और सेक्शन डी। ठीक है, इसके बाद में मैं सारा पेपर आपको पढ़ के बता दूंगा, लेकिन सेक्शन सी और सेक्शन डी का मैं उत्तर आपको बता रहा हूं, तो आप ध्यान से देखें। सबसे पहले है fill in the blanks with the help of the correct alternatives given in the brackets, any five, any five आपको करने हैं और उन्होंने दिए कितने हैं, हम्म, एक दो तीन चार पाँच छः दिए हैं दोस्तों। ठीक है, और आपको पाँच इसमें से करना है और पांचों के मैं उत्तर बता रहा हूँ, पांचों के मैं छः के उत्तर बता रहा हूँ दोस्तों, आप अच्छे से याद रखें। ठीक है, लीड इज यूजफुल मेटल, तो इसमें आएगा दोस्तों ए। ठीक है, इसके बाद में दूसरा है ही टू स्कूल डेली, तो इसमें आपको लिखना है he goes to school daily, इसमें ये गोज आएगा। इसके बाद में ही हैज़ हार्डली मनी, तो उसमें आएगा सम मनी। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या लिखेंगे आप, सम लिखेंगे। ये वाला जो सम दे रखा है, ये सम, ये आपको यहाँ खाली स्थान में लिखना है। इसके बाद में ही इज़ गुड हिंदी, तो आप इसमें लिखेंगे दोस्तों in, he is good in Hindi, कि वह हिंदी में अच्छा है। ठीक है, इसके बाद में वेट इज इन पंजाब, तो इसमें आप लिखेंगे ग्राउंड, ये लिखेंगे ग्राउंड। नेक्स्ट है Mohan, Mohan swim in the river when he was young, तो इसमें दोस्तों आएगा कुड, क्या लिखेंगे आप इसमें, कुड लिखेंगे इस खालिस्तान में। ठीक है, अब मैं आपको बता रहा हूँ लास्ट वाला, he is S D O, इसमें क्या आएगा दोस्तों, एन आएगा। ठीक है, ए एन, आप इसमें ए एन लिखेंगे। अच्छा, मैं एक बार और पूरा आपको अच्छे से बता देता हूँ, डायरेक्टली आंसर आंसर बता देता हूँ। ठीक है दोस्तों, इसमें ए आएगा पहले में, उसके बाद में दूसरे में आएगा दोस्तों गोज, और तीसरे में आएगा सम। ठीक है, तीसरे में क्या आएगा सम, चौथे में आएगा इन, पांचवें में आएगा ग्राउंड, ठीक है, छठे में आएगा दोस्तों कुड, और सातवें में आएगा एन। अब आपको इनमें से पांच करने हैं और मैंने बता सारे दिए हैं, जो भी आपको अच्छा लगे वो कंप्लीट कर लें। अब इसके बाद में मैं बताता हूँ do as director आपको, मतलब do as directed any five, इसमें भी ये भी पाँच नंबर का है, पाँच नंबर आप अच्छे से कंप्लीट करें। पहला क्या है, say you in what no truth is there, तो rearrange the words to make meaningful sentence, तो इसका आपको रीअरेंज करना है, तो वो रीअरेंज इस प्रकार से करें कि क्या आएगा ये ध्यान रखें। ठीक है, इसमें आप लिखेंगे दोस्तों सबसे पहले There, there is no truth what you say in, there is no truth what you say in, ठीक है। इसके बाद में सेकंड है people do not play cricket in America, change the voice. अब आपको इसमें वॉइस में चेंज करना है तो इसमें दोस्तों आप लिखेंगे cricket is not played in America, ठीक है। इसके आंसर में लिखेंगे cricket is not played in America. Next है mangoes are being bought by me, change the voice. इसका भी वॉइस चेंज करना है तो आप इसमें लिखेंगे आई एम बॉइंग मैंगोज, ठीक है, आई एम बॉइंग मैंगोज। इसके बाद में नेक्स्ट है दोस्तों she writes a letter, change into negative. अच्छा, इसको नकारात्मक में बनाना है तो इसमें आएगा she does not write a letter, she does not write a letter. इसके बाद में नेक्स्ट है Sohan take tea, correct the sentence. अच्छा, इसको करेक्ट करना है आपको तो सोहन टेक्स टी, मतलब आप ये जो टेक है इसके आगे एस और लगा देना, बस सोहन टेक्स टी हो जाएगा, ये करेक्ट हो जाएगा आपका सेंटेंस, मतलब कि इसमें वाक्य को करेक्ट करना है। इसके बाद में Sita watch TV for two hours, supply correct form of the verb. तो दोस्तों इसमें आएगा सीता हैज बीन, क्या आएगा इसमें, Sita has been watching TV for two hours, ठीक है, Sita has been watching TV for two hours, ये आपको ध्यान रखना है इसमें। इसके बाद में नेक्स्ट है Suraj shut the door, change into negative. इसको भी नकारात्मक में आपको बनाना है, Suraj shut the door, change into negative. तो इसमें दोस्तों आएगा Suraj did not shut the door, क्या आएगा, Suraj did not shut the door, इसमें आप लिखेंगे। अब बात की जाए सेक्शन डी की, ये टेक्स्ट बुक का है लेकिन इसके आंसर भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है read the following extract from poem and answer the question given below, मतलब कि इस पोएम को पढ़िए और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो डायरेक्टली मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ आपको, find out the word from lines given above which, ठीक है। तो इस पहले वाले का ध्यान रखें, is the opposite inside, inside का आएगा दोस्तों outside, out S I D E side, ठीक है, आउटसाइड आएगा। इनसाइड का आएगा दोस्तों आउटसाइड। इसके बाद नेक्स्ट है has the same meaning as shake, shake मतलब होता है हिलाना, ठीक है। तो इसमें आप लिखेंगे दोस्तों move, M O V E move. इसके आगे याद रखना आंसर में आप लिखेंगे मूव। इसके बाद में नेक्स्ट है what does the poet mean by ah you are great and I am so small. ये क्वेश्चन का आंसर इसमें क्या लिखेंगे आप, इस पोएम के माध्यम से पढ़ के लिख देंगे इसका, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट जो पोएम है वो मैं आपको बता रहा हूँ, teach me to listen Lord. इसमें भी आपको क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं, ये भी आप ध्यान रखें, तो डायरेक्टली क्वेश्चन आंसर देखें। A word similar in meaning to the word hear, मतलब कि हियर जो है इसका सिमिलर मीनिंग लिखना है। हियर मतलब होता है सुनना, तो लिसन मतलब भी होता है सुनना, तो इसमें बी वाला कंप्लीट इसके बाद में नेक्स्ट है the opposite word of near is. Near मतलब होता है दोस्तों पास, ठीक है, तो अपोजिट वर्ड लिखना है मतलब कि विलोम लिखना है, तो आपको ध्यान रखना है इसमें आएगा फार। फार मतलब होता है दूर, नियर मतलब पास, फार मतलब दूर। इसके बाद में नेम द पोएम, तो इस पोएम का नाम क्या है, तो आप याद रखिए ये यहाँ लिखा हुआ है, पोएम का नाम लिखा हुआ है teach me to listen Lord. ये पार्ट एक है आपका, मतलब लेसन एक है, teach me to listen Lord, ठीक है। तो आप नेम ऑफ द पोएम में क्या लिखेंगे, teach me to listen Lord. इसके बाद में आपको आंसर एनी टू क्वेश्चंस, अब बाकी जो जितने भी दिए हैं आपको क्वेश्चन आंसर कंप्लीट करने हैं। चलिए आपको मैं अच्छे से बता देता हूँ कि आपको क्या करना है, कैसे आपको अच्छे से लिखना है। ये कॉपी आप अपनी स्कूल में जमा करेंगे तो वो आप अच्छे से लिख कर ही जमा करें। रिवीजन टेस्ट पेपर 2020-21 general English class 12th, इसमें सबसे पहले read the following passage carefully and answer the question given below. तो इसमें आप ध्यान रखना कि पहले में ये main source garbage in present condition, तो हाउस होल्ड थिंग्स, ठीक है। उसके बाद में दूसरे में लिव्स कैन इनरिच, तो इसमें आएगा soil. The noun form the word recycle, तो इसका आएगा दोस्तों रिसाइकल, ठीक है। नेक्स्ट है give the meaning of nearest, nearest मतलब बहुत ज़्यादा पास होता है, तो क्लोजेस्ट मतलब भी बहुत ज़्यादा पास होता है। इसके बाद में give a great environmental hazard, तो इसमें आएगा दोस्तों गार्बेज, ठीक है। क्या आएगा इसमें, गार्बेज आएगा। अच्छे से आप लिखें इसको। इसके बाद में अगला क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। गार्बेज मेक्स प्रेमिसेस अगली आएगा दोस्तों। We can dispose garbage to, तो ये जंक डीलर आएगा इसमें। इसके बाद में जंक डीलर के बाद में आपको याद करना है, लिखना है अच्छे से कि garbage can be use reused by, ठीक है, तो रिसाइकलिंग। और इसके बाद में ये क्वेश्चन है जो भी मैंने बताया था, मतलब सेकंड लाइन में है ये आंसर इसका, सेकंड लाइन में, फर्स्ट लाइन नहीं, जस्ट सेकंड लाइन आपको पूरी लिख देनी है। इसके बाद में ये भी एक आंसर आपको लिखना है इसका भी। उसके बाद में जो दूसरा है, read the following passage carefully and answer the question given below, ठीक है, मतलब कि जो इसमें सबसे पहले तो आपको एक नोट बनाना है और दूसरे में सूटेबल टाइटल देना है। तो इसका जो सूटेबल टाइटल है वो है दोस्तों honesty is the best policy, ठीक है, honesty is the best policy इसका टाइटल है। और समरी में आप दो दो लाइनें, दो लाइन ऊपर से लिख देना, दो बीच में से लिख देना, उसके बाद में लास्ट वाली दो लाइनें लिख देना, तो वो समरी हो जाएगी आपकी, ठीक है। इसके बाद में सेक्शन बी है design and attractive and effective poster against the use of drugs, ठीक है। और अथवा में भी दे रखा है your father has been transferred to another city, you want to sell certain household goods, design a suitable advertisement to be published in a local newspaper, ठीक है, इनमें से दोनों में से एक करना है। इसके बाद में with the help of the verbal input given produce a write up to importance of English in about मतलब 150 टू 200 वर्ड्स, इनमें से आपको लिखना है। तो ये थी आपकी आज की पूरी, ठीक है। मैंने आपको क्या क्या बताया वो भी मैं आपको बता दूँ। सेक्शन ए, सेक्शन ए में जो पैसेज है उसके आंसर बताए, उसके बाद में आपको सेक्शन सी और सेक्शन डी के पूरे आंसर बताए हैं, जो कि ग्रामर की जो चीज़ें थी वो मैंने आपको सारी बता दी। बाकी जितना भी बचा हुआ है वो आप अपनी किताब में से जो क्वेश्चन आंसर है वो आप लिख लें इसमें, ठीक है। क्योंकि क्वेश्चन आंसर मैं आपको नहीं बता सकता क्योंकि मैंने आपको सिर्फ ग्रामर ही बताई है और वही मेन मकसद था मेरा कि आपको ग्रामर कंप्लीट करवा दूं, ठीक है। और बाकी जो जितने भी क्वेश्चन आंसर हैं वो आप अपने हिसाब से अपनी किताब में से कंप्लीट ज़रूर करें, ठीक है। और अच्छे से कॉपी लिखकर अपने स्कूल में जमा करें। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें जिनको आवश्यकता है। Thanks for watching, take care.